हेलो दोस्त, गुड इवनिंग। आज आप सभी लोगों को रिवीजन कमेटी क्लास में महेश सर की ओर से स्वागत है। आइए आज टॉपिक लेके आए हैं जिसका नाम है Profit and loss, लाभ या हानि। आज Profit and loss का वॉल्यूम फोर्थ है और आप लोग ध्यान से देखिएगा और हंसते खेलते पढ़िए और ध्यान से एकदम देखिए, गौर से देखिए। क्वेश्चन एक बार नहीं, कम से कम तीन बार पढ़िए तो समझ में आप लोग को आएगा ज़्यादा। ठीक है दोस्त, चलिए आप लोग सबसे पहले क्वेश्चन की ओर। तो बोलता है कि ए एक रेडियो बी को 20 परसेंट लाभ पर बेचता है, बी उसे सी को 25 परसेंट लाभ पर बेचता है। यदि सी ने रेडियो का मूल्य पच्चीस दो सौ पच्चीस रुपया दिए तो ए ने रेडियो का मूल्य क्या होगा? तो देखिए यहाँ पे था क्वेश्चन कि दो सौ पच्चीस रुपये दिए तो ए ने रेडियो का मूल्य क्या होगा, यानी रेडियो का यहाँ पे दिया गया है कि रेडियो में 20 परसेंट लाभ पर और फिर बोलता है कि 25 परसेंट लाभ पर, तो यानी कि ए ने रेडियो को बी को दिया ना, तो कितना पर, यानी कि 20 परसेंट क्या चीज़ पर, लाभ पर, यानी कि हॉल वैल्यू निकालेंगे बीस बटा सौ, यानी कि एक बटा कितना, बीस पाँच सौ, क्या करा लाभ पर ना, तो इसको क्या करेंगे छः बटा पाँच। ठीक है, अब क्या कर रहा है कि सी को पच्चीस परसेंट लाभ पर, यानी कि यहाँ पे लिखेंगे पच्चीस परसेंट लाभ पर, यानी कितना हो जाएगा पच्चीस बटा सौ, यानी पच्चीस चौके वन बटा फोर, यानी लाभ पर दे रहा ना जी, तो पाँच बटा कितना हो गया, पाँच बटा फोर्थ हो गया। अब क्या करा है कि दो सौ पच्चीस रुपये दिए गए हैं, तो यहाँ पे लिखिए कि दो सौ पच्चीस गुना, सबसे पहले क्या था यहाँ पे छः बटा पाँच। अब देखिए एक क्वेश्चन जो है थोड़ा डिफिकल्ट है, पहले क्वेश्चन इजी था लेकिन यहाँ पे है जो, अब देखिए अगर लाभ भी पूछेगा तो हॉल वैल्यू का उल्टा होगा। और पहले क्या था कि अथी हॉल वैल्यू दिया था तो लाभ में है तो ज्यों के त्यों लिखा था, लेकिन यहाँ पे ज्यों के त्यों नहीं, यहाँ पे बल्कि हॉल वैल्यू का सीधा भी रहेगा तो उल्टा यहाँ पे लिखाएगा। तो क्या चीज़ होगा, पाँच बटा छः गुना, अब क्या था चार, पाँच बटा चार, तो इसको भी लड़ देंगे तो चार बटा कितना पाँच हो गया। अब यहाँ से काट दीजिए, पाँच से पाँच कैंसिल, ये हो गया तीन बार में, ये हो गया कितना बार में, दो बार में। अब देखिए यहाँ पे कट जाए, कटेगा कि छतरी अठारह सतिया इक्कीस, सतिया इक्कीस और पंतिया ही पंद्रह, पचहत्तर और पचहत्तर इतना हो गया। अब कितना आ जाएगा तो यानी कि कितना आंसर हो जाएगा? डेढ़ सौ हो जाएगा। पचहत्तर में दो से गुना पाँच दूना दस, पाँच चौदह एक पंद्रह, यानी कितना आ गया? डेढ़ सौ रुपया आ गया। तो डेढ़ सौ रुपया किसका आया है दोस्त? ये रेडियो का, ए ने रेडियो का मूल्य कितना? डेढ़ सौ रुपया, यानी कि डेढ़ सौ आपका आंसर होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर आगे चलते हैं। दोस्त ध्यान दीजिएगा बढ़िया से, क्वेश्चन थोड़ा डिफिकल्ट है और पढ़ने में तो थोड़ा सा इजी लग रहा है, लेकिन बनाने में थोड़ा सा घूम जाता है दिमाग, लेकिन आप लोग ध्यान से यहाँ पे देखिएगा। चलिए क्वेश्चन सात नंबर कि ए ने कोई वस्तु बी को 25 परसेंट लाभ पर, ए ने कोई वस्तु बी को 25 परसेंट लाभ पर, बी ने वह वस्तु 20 परसेंट लाभ पर पाने के लिए डी को 10 परसेंट लाभ पर बेची। यदि डी ने इसे 330 रुपया में खरीदा होता तो ए ने उसे कितने में खरीदा होगा? यहाँ पे दोस्त दिया है, चार व्यक्ति दिया है, ए दिया है, बी दिया है, सी दिया है, डी दिया है। तो कुछ भी नहीं है, एकदम आसान एकदम है। देखिए सबसे पहले यहाँ पे लिखिएगा इसका मूल्य कितना, 330 रुपया दिया है ना, तो यहाँ पे 330 रुपया क्या करेंगे, मूल्य को लिखेंगे हम। और फिर क्या करा है कि 25 परसेंट लाभ पर, तो हॉल वैल्यू निकालिए इसका, पच्चीस बट्टा सौ, पच्चीस चौके सौ, यानी कि एक बट्टा फोर, तो कितना, पाँच बट्टा फोर, यानी हॉल वैल्यू निकल गया पच्चीस का। बीस का निकालिए तो बीस पाँच सौ, यानी कि से वन बट्टा फाइव, यानी कितना हो जाएगा, सिक्स बट्टा फाइव हो जाएगा हॉल वैल्यू। ये बीस का निकला सिक्स बट्टा फाइव। अब चलिए सी का दस परसेंट लाभ पर, यानी कि दस बट्टा सौ, तो दस दहा के सौ, एक बट्टा दस, यानी कितना, ग्यारह बट्टा दस। ये आपको दस परसेंट का निकला, ये बीस परसेंट का, ये पच्चीस परसेंट का। तो हम क्या बोले थे, ये क्वेश्चन दूसरा है, तो इसमें हम हॉल वैल्यू की लाभ भी रहेगा तो उल्टा करेंगे। तो सबसे पहले लिखिए पाँच बटा चार को क्या लिखेंगे, चार बटा पाँच गुना। अब छः बटा पाँच यानी कि पाँच बटा छः गुना। अब ग्यारह बटा दस है तो इसको उल्टा करेंगे तो यानी दस बटा कितना, ग्यारह। अब इसको मिटा देते हैं। अब चलिए यहाँ से काटिए, कितना बार में कटेगा, पाँच से पाँच कैंसिल हो गया, इसे ही काटेंगे तीन बार में, ई कट गया दो बार में। अब देखिए यहाँ पे कटेगा, इससे काटिएगा तो ये एक सौ दस और ए से काटिएगा तो कितना बार में कटेगा, दस बार में, यानी कि कितना हो गया दोस्त, यहाँ पे आंसर हो जाएगा इसका कितना, यानी कि बाईस दस। यहाँ पे देखिए गुना कर दीजिए तो कितना आ जाएगा, दो सौ रुपया आ गया। कितना आ गया, दो सौ रुपया। तो ये जो हुआ दो सौ रुपया आपको ए ने बी उसने खरीदा था कितना में, ए ने, ये एक का वैल्यू जो आया आपका दो सौ आया है। तो ये आपका दो सौ किसका, ए का, यानी कि कितना आंसर होगा, डी फोर आपका हो जाएगा दो सौ रुपया। किसका, सेवन का दो सौ रुपया हो गया। चलिए आगे चलते हैं। अब दोस्त क्वेश्चन को एक बार नहीं हजार बार, तीन बार, दो बार पढ़िए, आपको क्वेश्चन अपने आप बनना स्टार्ट कर देगा। और एक बार सोचिएगा कि पढ़ के बना ले, संभव नहीं है भाई दोस्त, असंभव हो जाएगा फिर। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन एट नंबर, एक व्यक्ति एक रुपया में तेरह नारंगियां खरीदता है। कितना में? एक रुपया में तेरह नारंगी तथा सारे नारंगियों को तीस परसेंट लाभ पर। अब देखिए एक व्यक्ति है कि एक रुपया में तेरह नारंगी खरीदता है, लेकिन बोलता क्या है कि तेरह पर तीस परसेंट लाभ पर बेच देता है। ठीक है, चलिए तो उसने एक रुपया में, अब क्या कहता है कि एक रुपया में कितना नारंगी बेचा, ये ना करा है दोस्त यहाँ पे। अब देखिए यहाँ पे एक क्वेश्चन, एक क्वेश्चन, एक क्वेश्चन, तीन ठो क्वेश्चन जो है बहुत बार क्वेश्चन एग्जाम में पूछा गया है और एक पूछा हुआ क्वेश्चन भी है दोस्त। इसको आप लोग ध्यान से गौर से देखिएगा एकदम। और एक क्वेश्चन बना लेते हैं आप लोग तो एग्जाम में हमेशा आते रहता है। एनटीपीसी में आपके लिए आया था, हम भी गए देने गए थे एग्जाम, मेरा था सेंटर दिल्ली में था, तो क्वेश्चन डाला हुआ था, ऐसा ही क्वेश्चन था, टाइप दूसरा था, टाइप सेम था, लेकिन इसका जो है नंबर जो दूसरा था। चलिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, बोल रहा है कि एक में तेरह नारंगी ना, तो एक में कितना नारंगी? तेरह नारंगी, एक में तेरह नारंगी। अब तेरह परसेंट पर दे रहा है तो तीस परसेंट लाभ पर ना, तो तीस बटा कितना सौ, जीरो से जीरो कैंसिल, एंड तीन बटा कितना हो गया दस। अब क्या लाभ, तो इसको क्या करेंगे हम ऐड कर देंगे, यानी तेरह बटा कितना दस। ये हॉल वैल्यू निकल गया दोस्त कि तेरह बटा दस। अब यहाँ पे क्या कीजिए, गुना कर दीजिए तेरह बटा दस, बस। अब फिर क्या कि एक रुपया में कितनी टॉफी बेचा, हाँ कितनी नारंगिया बेचा, तो तेरह से तेरह कैंसिल, यानी एक बटा दस, तो एक ही रुपया में ना कितना दस, यानी एक में कितना दस नारंगी बेचा था। ठीक है, ये आपको इसका आंसर होगा कितना दस, यानी कि आठ का ऑप्शन नंबर ए होगा। चलिए आगे चलते हैं अब। चलिए आगे क्या कर रहा है दोस्त, पढ़िए ध्यान से। चलिए ध्यान दीजिए क्वेश्चन पर कि एक रुपया में बारह टॉफी बेचने पर एक व्यक्ति को बीस परसेंट की हानि होती है, तो बीस परसेंट लाभ कमाने पर एक रुपया की कीमत टॉफी पर कितना होगा? तो कितना में एक टॉफी ना एक रुपया में, यानी एक बट्टा कितना बारह गुना। अब क्या कि बीस परसेंट हानि पर, तो हॉल वैल्यू बीस बट्टा सौ, बीस पाँच सौ यानी एक बटा पाँच, यानी कितना चार बटा पाँच हो गया, चार बटा पाँच। अब क्या बोले थे इसको कि हॉल वैल्यू को उल्टा, यानी कि चार बट्टा कितना पाँच बट्टा चार गुना। अब क्या कर रहा है कि बीस परसेंट लाभ पर, यानी कि बीस परसेंट लाभ के मतलब कि सौ तो एक बटा पाँच यानी छः बटा पाँच, तो इसको क्या करेंगे, उलट देंगे, तो कितना हो गया, पाँच बटा छः हो गया। पाँच बटा नहीं, ये तो है ही है उल्टा, एक सेम है, सिक्स बटा कितना हो गया, फाइव हो गया, ठीक है, यहाँ पे सेम है। तो अब यहाँ से काटिए, पाँच से पाँच कैंसिल, एक कटेगा तीन बार में, एक कटेगा दो बार में। अब देखिए यहाँ पे तीन से काटेंगे तो चार दूना चार तिहाई बारह, तो कितना हो गया, चार दूना आठ, यानी कि ये आपका आंसर हो गया आठ। तो पूछ रहा था क्या चीज कि एक रुपया में कितनी टॉफी बेची थी, तो एक में कितना टॉफी, आठ टॉफी, ठीक है। चलिए आगे, तुमसे मिलने का एक वादा किया था। चलिए दोस्त हंसते खेलते पढ़ लेना है। चलिए आगे दस नंबर क्वेश्चन कहता है क्या कि एक सब्जी विक्रेता एक रुपये में दो की दर से नींबू खरीदता है। कितना में, एक की में दो की दर से नींबू खरीदता है तथा पाँच रुप तथा तीन रुपये में पाँच की दर से उन्हें बेचता है। दोस्त यहाँ पे क्वेश्चन जो है थोड़ा डिफिकल्ट है, वो ऐसा क्वेश्चन नहीं है कि आसान से बन जाएगा, ये थोड़ा इसमें दिमाग लगाने वाला है। आप लोग ध्यान से देखिए और दिमाग आप लोग भी लगाइएगा, ठीक है। चलिए क्या कह रहा है कि एक सब्जी विक्रेता एक रुपया की में दो की नींबू दर से, यानी कि ए रेशियो बी मान लेते हैं, ए ओ के पास एक रुपया होगा तो इसके पास दो रुपया होगा। अब चलिए अब यहाँ पे मानते हैं बी रेशियो सी, यानी कि बी होगा सेम और सी होगा सेम अलग, तो कितना तीन में पाँच, यानी कि तीन रेशियो पाँच, ठीक है। ये आपको इतना आपको दिया गया है, ठीक है। तो उन्हें बेचता है, उसका लाभ परसेंट क्या होगा, उसका लाभ परसेंट क्या होगा। अब देखिए दोस्त इसमें गुना करेंगे और इसमें इसमें करेंगे, ठीक है। चलिए यहाँ से निकल जाएगा कितना, तीन दूना छः और कितना हो गया पाँच, ठीक है। यहाँ पे देखिए ए और बी सी नहीं ले आएगा, यहाँ पे सेम ही जात रहेगा, ठीक ना, यहाँ पे भी सेम ही जात रहेगा, बी बी जात रहेगा, ए ए जात रहेगा, दो ही जात रहेगा, तब सेम होगा। चलिए अब देखिए कि ए ई ए हो गया और ई हो गया बी हो गया ना। अब दोनों का अंतर कितना हो गया, एक का, यानी कि एक बट्टा कितना पर क्रयमूल्य था ना, तो क्रयमूल्य कितना था आपको, क्रयमूल्य हो जाएगा आपको पी पे पाँच हो जाएगा, तो यानी पाँच गुना में कितना सौ, यानी कि कितना बार में बीस पाँच सौ, यानी कि बीस परसेंट का चीज लाभ हो गया, बीस परसेंट लाभ हो गया, ठीक है दोस्त। ये आपका आंसर हुआ दस का, यानी कि बीस परसेंट। दस का ऑप्शन कितना, ऑप्शन नंबर ए, ठीक है।
और ध्यान दीजिएगा दोस्त, क्वेश्चन ए आपको नहीं भी समझ में आता होगा, तो जैसे अभी नहीं समझ में आ रहा है तो कुछ कुछ समझ में आता होगा, तो आप लोग वीडियो को रोक रोक धीरे धीरे बढ़ा बढ़ा के देखिएगा। क्वेश्चन बहुत बार पूछता है। अब क्वेश्चन थोड़ा लेके आए हैं हमें, डिफिकल्ट है, आप लोग ध्यान से देखिए और मेहनत भी कीजिए आप लोग। और दोस्त आपसे निवेदन है कि आप घर पे रहें और घर पे ही अच्छा से पढ़ें, ठीक है दोस्त। और मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो सब्सक्राइब भी की-, भी कीजिएगा और बेल आइकन घंटा को दबाइए। और आज का तो वॉल्यूम फोर्थ है, ठीक है, और दो वॉल्यूम और चलेगा फाइव सिक्स तक, कल फाइव ला के लेके आएंगे, ठीक है दोस्त। मेहनत कीजिए, मेहनत कीजिएगा तो सफलता जरूर मिलेगी, ठीक।